ऐसा नहीं हो कि यादव ही अगर चाहें कि नहीं चलो ठीक है जाने दो, इस मामले को शांत करो, क्यों इस मामले को इतना बढ़ाया जा रहा है?
पुलिस वही करेगी जो वहाँ का स्थानीय एमएलए चाहेगा, वो भी सत्ता पक्ष का एमएलए है। तो एक ने तीन मारने का काम किया, एक ने ललकारने का काम किया, तो अभियुक्त तो, तो साफ हो गए। कि सवाल यह है कि हम तो चाहते हैं कि शांति व्यवस्था कायम रहे और दोनों पीड़ित परिवारों को न्याय मिल जाए और दोनों पीड़ित परिवारों की सरकार मदद करे।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए om prakash yadav जी हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे।
पुलिस ने ये कहा, पुलिस कप्तान का बयान आया, पुलिस के और अधिकारियों का बयान आया, जो यूट्यूब चैनलों पर चल रहा है, चैनलों के माध्यम से जो हम लोग देख रहे हैं उसमें ये बयान आ रहे हैं कि ये एक पाल रामायण पाल करके लड़का है, उसने कहा, उसको ये पुलिस वाले बता रहे हैं कि इन्होंने ललकारने का काम किया। तो एक ने तीन मारने का काम किया, एक ने ललकारने का काम किया, तो अभियुक्त तो, तो साफ हो गए। फिर ये बताओ पुलिस ने कि प्रेम यादव की हत्या किसने किया, अभी तक इस रहस्य को क्यों छिपाए रखा गया है? प्रेम यादव की हत्या पहले होती है, उनको घर से टेलीफोन पे बुलाया जाता है, उनका मोबाइल अभी तक सर्विलांस पे नहीं लगाया गया, उनके मोबाइल
नहीं, पुलिस, पुलिस जांच में बताई कि फ़ोन कॉलिंग की कोई इसमें ऐसा कुछ इशू नहीं था कि कॉल करके उन्हें बुलाया गया था, पुलिस ने बताया है ये।
देखिए, आपने shalabh mani tripathi का बयान सुना, वहाँ के स्थानीय एमएलए हैं, वहाँ के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का बयान आपने सुना। तो पुलिस क्या करती है? पुलिस वही करेगी जो वहाँ का स्थानीय एमएलए चाहेगा, वो भी सत्ता पक्ष का एमएलए है, पार्लियामेंट मेंबर भी सत्ता पक्ष का है, तो स्थानीय पुलिस तो वही करेगी जो सत्ता पक्ष के एमएलए और सत्ता पक्ष के सांसद का इशारा होगा और सत्ता पक्ष के नेताओं का जो इशारा होगा। प्रेम यादव को तो ये बता दिया गया कि ये समाजवादी पार्टी से ताल्लुकात रखते हैं तो, तो विपक्ष के हो गए, और उनको ये बता दिया कि हिंदू वाहिनी से ताल्लुकात रखते हैं, आरएसएस से ताल्लुकात रखते हैं, भारतीय जनता पार्टी से ताल्लुकात रखते हैं। तो वहाँ के जो सांसद और स्थानीय विधायक हैं उनके इशारे पर न पुलिस काम करेगी। अगर प्रेम यादव के टेलीफोन पे फ़ोन नहीं आया, ठीक, तो उन जांच करें और उसको सार्वजनिक करें। एक महीने की कॉल रिकॉर्ड को सार्वजनिक किया जाए ना। और हमें तो वहाँ के स्थानीय पुलिस पे ही भरोसा नहीं है, हमें क्या पूरे देश के लोगों को वहाँ के स्थानीय पुलिस पर अब कोई भरोसा नहीं रह गया है। इसलिए कि वहाँ का स्थानीय पुलिस, वहाँ की स्थानीय प्रशासन वही काम करेगी जो वहाँ के स्थानीय सत्ता दल के एमएलए और सत्ता दल के एमपी चाहेंगे। इसलिए पुलिस पे कोई भरोसा नहीं है। तो आपके पास और भी तो एजेंसियां हैं, और एजेंसी है, आप सीबीसीआईडी से जांच करा लीजिए। और सीबीसीआईडी भी अगर पुलिस शासन के सरकार के दबाव में रहती है तो आप सीबीआई जांच करा लीजिए ना। नहीं तो रिटायर्ड जजों का, न्यायपालिका का सहारा आप लीजिए, उच्च न्यायालय के जजों का पैनल बना दीजिए और उस पैनल के माध्यम से आप जांच करा लीजिए और ये पहले पता लगाया जाए कि प्रेम यादव की हत्या किसने किया।
क्यों नहीं बताया जा रहा, क्यों प्रशासन नहीं बता रही है?
इसलिए नहीं बताया जा रहा है कि shalabh mani tripathi के दबाव में नहीं बताया जा रहा है, जबकि उसके पहले पहले ही दिन जो लड़का है दुबे जी का, उस दुबे जी की बेटी ने, satya prakash dubey की बेटी ने पहले दिन ही बता दिया था कि मेरा भाई वहाँ मौजूद था और मेरा भाई पहले जो है प्रेम यादव के ऊपर हत्या माने हथियार चलाया, मारा उसने, हाँ, और इसके बाद वहाँ से भाग गया, इसके बाद वहाँ से भाग गया। तो उस बयान को पुलिस क्यों नहीं संज्ञान ले रही है? उसकी बहन का बयान है, उस बयान को क्यों नहीं संज्ञान ले रही है? और जब सुप्रीम कोर्ट ने यह कह दिया है कि पीड़ित परिवार का व्यक्ति अगर कोई तहरीर दे रहा है तो उस पर एफआईआर दर्ज करके, ये सुप्रीम कोर्ट की नज़ीर है और सुप्रीम कोर्ट की हिदायत भी है। तो जब सुप्रीम कोर्ट से बड़ा तो सरकार है नहीं, सुप्रीम कोर्ट से बड़ी सरकार तो है नहीं, न्यायपालिका से बड़ी सरकार तो है नहीं। और जब न्यायपालिका की तरफ से ये कहा गया है कि पहले पीड़ित परिवार की आप तहरीर लीजिए और उस पर आपने मुकदमा दर्ज करके जांच करिए, तो अभी तक प्रेम यादव की पत्नी की तहरीर नहीं ली गई, उनके बच्चों की तहरीर नहीं ली गई, उनके बच्चों का बयान नहीं दर्ज किया गया। तो पहले आप बयान दर्ज करिए, इसके बाद आप विवेचना करिए, फिर विवेचना में आप चार्जशीट दाखिल करेंगे ना। अगर हम आपकी चार्जशीट से नहीं संतुष्ट हैं तो हम आपकी चार्जशीट को लेकर इलाहाबाद हाई कोर्ट जाएंगे, वहाँ से डायरेक्शन लाएंगे, फिर इसके बाद दूसरी एजेंसी जांच करेगी, तीसरी एजेंसी जांच करेगी। जांच एजेंसियों की थोड़ी कमी है, तो जांच एजेंसी अगर आप नहीं कराएंगे तो हम तो निश्चित रूप से कहेंगे जितने यादव समाज के संगठन हैं, हम सबसे अपील करना चाहेंगे कि आप कहीं ये मत करिए, पहले जाने का काम मत करिए। प्रेम यादव की परिवार की आर्थिक मदद करिए, प्रेम यादव के बच्चों की पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था की जाए, उनके पत्नी की रहने की व्यवस्था की जाए, उनके परिवार को चलाने की व्यवस्था की जाए। लेकिन पहले हम बाबा जी की तरह नहीं कहेंगे कि हम युद्ध करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर बाबा जी जैसे लोग या उस समाज के लोग अगर युद्ध करना ही चाहेंगे तो हम ये भी नहीं कहेंगे कि हम पीछे हटने वाले हैं। युद्ध करके भी देख लें, देख लें युद्ध करके स्थिति साफ हो जाएगी। ठीक है,
ऐसी स्थिति लाना समाज के लिए क्या लग रहा है कि ये अच्छा है? ऐसा नहीं हो कि यादव ही अगर चाहें कि नहीं चलो ठीक है जाने दो, इस मामले को शांत करो, क्यों इस मामले को इतना बढ़ाया जा रहा है?
देखिए सवाल यह है कि हम तो चाहते हैं कि शांति व्यवस्था कायम रहे और दोनों पीड़ित परिवारों को न्याय मिल जाए और दोनों पीड़ित परिवारों की सरकार मदद करे और स्थानीय लोग भी मदद करें। क्योंकि दोनों पीड़ित परिवार इस समय जो वर्तमान स्थिति है भुखमरी के कगार पर है। दोनों पीड़ित परिवार, चाहे वो प्रेम यादव का परिवार हो और चाहे सत्यप्रकाश दुबे का परिवार हो। लेकिन आग में घी डालने का कौन काम कर रहा है? ये बाबा जी जैसे लोग कर रहे हैं। हिंदू
बाबा जी ने तो akhilesh yadav को कह दिया कि akhilesh yadav घी डाले हैं, डीएम ने आग लगा दी और akhilesh yadav ने घी डाल दिया।
डीएम ने कौन सी आग लगा दी? कलेक्टर ने कौन सी आग लगा दी? कलेक्टर ने वही कहा
कलेक्टर ने यही बताया कि satya prakash dubey ने ही मारा premchand yadav को।
है। हो सकता है कलेक्टर को जानकारी हो, कहीं ना कहीं से एजेंसियां बताई होगी।
satya prakash dubey.
कलेक्टर के पास बहुत तरह की एजेंसी होती है, कोई एजेंसी बता दिया होगा कलेक्टर को कि वही मारा है, तो ये तो कलेक्टर साहब से पूछिए ना। लेकिन कलेक्टर का बयान हो चाहे कप्तान का बयान हो, जब भी कलेक्टर और कप्तान का बयान आएगा तो जिम्मेदाराना बयान आएगा। और कलेक्टर ने जो भी बयान दिया या कप्तान ने जो भी बयान दिया वो तो जिम्मेदाराना बयान दिया है और नियम कानून के दायरे का बयान दिया है। अब shalabh mani tripathi को कोई नहीं कहने जा रहा है कि shalabh mani tripathi अगर जनप्रतिनिधि हैं तो क्या एक जनप्रतिनिधि का यही कर्तव्य होता है कि जनप्रतिनिधि ये कहे खड़ा होके कि मैं उस परिवार में नहीं जाऊंगा। हत्या उस परिवार की भी हुई है, कमाऊ लड़का था प्रेम यादव, हत्या उसकी भी हुई है, घटना उनके घर पर भी घटी है, बच्चे उनके भी अनाथ हुए हैं और satya prakash dubey की भी बच्चे अनाथ हुए हैं। तो जनप्रतिनिधि होने के नाते जनप्रतिनिधित्व, जनप्रतिनिधि का ये कर्तव्य होता है कि वो दोनों परिवारों के यहाँ गए होते और दोनों परिवारों से ये अपील करते कि भाई हम दोनों परिवारों की मदद करेंगे। ठीक है, मान लीजिए उधर से पांच लोगों की हत्या हुई है तो आप ज़्यादा मदद कर देते, उधर कम मदद कर देते। लेकिन ये कहना दुर्भाग्यपूर्ण है कि हम उस परिवार के पास नहीं जाएंगे।